तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे जो है आप अपने Bijli Meter में नाम चेंज कर सकते हैं, मतलब कि बिजली के मीटर में नाम चेंज करवाने के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं। सो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है हमारा उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड। इसके अंतर्गत जो है हम बात करेंगे कैसे आप जो है किसी भी बिजली के मीटर में नाम चेंज करा सकते हैं, इसके लिए ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। सो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले आपको मैं बता देता हूँ कि अगर आप अपना मीटर में नाम चेंज करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए जो कि आपके पास होने चाहिए। सबसे पहला तो आप जिस भी अप्लीकेंट के नाम पे कराना चाहते हैं उनका एक फ़ोटो होना चाहिए, साथ में उनका कोई भी एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, ये होने चाहिए। और साथ में एक और चीज़ होती है, एक प्रॉपर्टी एड्रेस जो है, प्रॉपर्टी प्रूफ, ये भी आपको देने होते हैं। प्रॉपर्टी प्रूफ में आप तो हापी डिपिट बना सकते हैं, नहीं तो प्रॉपर्टी का जो आईडी है जैसे कि रजिस्ट्री है तो वो भी जो है यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास रजिस्ट्री है तो रजिस्ट्री अपलोड कीजिए, नहीं तो आप हापी डिपिट कोड से बना के वो भी अपलोड कर सकते हैं। सो चलिए, अगर ये सारी चीज़ें हैं और साथ में जो है आपको ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो उनके लिए आपके पास किसी भी तरह का एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड हो या यूपीआई हो या नेट बैंकिंग, इसमें से कोई भी एक चीज़ होनी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आप हमारे साथ ये प्रोसेस को कर सकते हैं। चलिए यहाँ से जो है हम गूगल क्रोम को ओपन करेंगे और इसके सर्च बार में जो है हम uhvn उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम हम ये सर्च करेंगे। आप चाहे तो किसी भी आ, बिजली वितरण निगम पे जो है ये प्रोसेस कर सकते हैं, सारे पे जो है ओवरऑल सेम प्रोसेस होता है हमारा नाम चेंज करने का। तो अगर आप कहीं और से बिलोंग करते हैं, अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अदरवाइज आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। सो चलिए यहाँ से जो है हम सबसे पहले वाले साइट पे क्लिक करेंगे। इसका जो होम पेज है यहाँ पे आपको ओपन हो जाएगा, ऑफिशियल साइट कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। देखिए यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपको दिखेगा, तो इसमें एक ऑप्शन आपको ढूंढना होता है न्यू कनेक्शन का, तो आपको यहाँ पे न्यू कनेक्शन पे क्लिक करना है। न्यू कनेक्शन पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, देखिए एक अप्लाई फॉर न्यू कनेक्शन, तो आपको इस वाले पे क्लिक करना है, अप्लाई वाले पे। चलिए यहाँ से हम अप्लाई पे क्लिक करते हैं। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का जो है पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें हर एक इन्फॉर्मेशन को जो है वन बाय वन फिल करना होता है। सबसे पहला इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे देख लीजिए, हर इन्फॉर्मेशन को बारीकी से समझिएगा, नहीं तो अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे गलत फिल करते हो तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से जो है आपको सबसे पहले आपको अपना सर्किल सेलेक्ट करना है कि आपका सर्किल कौन सा है। यहाँ से आप अपना सर्किल सेलेक्ट करेंगे। चलिए यहाँ से हम अपना सर्किल सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सब डिवीजन सेलेक्ट करना है कि आपका सब डिवीजन कौन से एरिया में आता है। तो यहाँ से जो है हम एस थर्टीन में रहते हैं, हम एस थर्टीन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है।
देखिए यहाँ पे हम डोमेस्टिक का बात करेंगे कैटेगरी में, क्योंकि जो हमारा घरेलू यूज होता है, जो घरेलू हम मीटर लगाते हैं वो हमारा डोमेस्टिक के अंदर आने वाला है। सो यहाँ पे हम डोमेस्टिक सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका भी मीटर घरेलू है या छोटे शॉप के लिए यूज करते हैं तो इसके लिए आप डोमेस्टिक पे क्लिक करके यहाँ पे रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आज की डेट होगी और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आता है एप्लीकेशन फॉर, आप किस लिए यहाँ पे एप्लीकेशन कर रहे हैं, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। देखिए कई सारे ऑप्शन आपको मिलेगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है चेंज ऑफ नाम। यहाँ पे देखिए लोड एक्सटेंशन बढ़ाने की और साथ में रिडक्शन, इसको भी कम करने का ऑप्शन मिलता है। और अगर आप एक्सटेंशन मतलब लोड बनाना चाहते हैं और साथ में नाम भी चेंज कराना चाहते हो वो भी ऑप्शन मिलता है। लेकिन अगर आप सिर्फ नाम नाम चेंज कराना चाहते हैं तो आपको चेंज ऑफ नेम पे क्लिक करना होगा। चलिए यहाँ पे हम चेंज ऑफ नेम पे क्लिक करते हैं क्योंकि हमें सिर्फ यहाँ पे नाम ही चेंज कराना है। यहाँ पे हमें नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है अपना सप्लाई को चूज करने के लिए। तो यहाँ पे आपको परमानेंट ही ऑप्शन मिलेगा जो कि हमेशा के लिए आपको यहाँ पे मिलता है। तो यहाँ पे आप परमानेंट सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद नीचे जो है आपको अप्लीकेंट पार्टिकुलर डिटेल फिल करना होता है। इसमें सबसे पहला हमारा है अप्लीकेशन टाइप, तो इसमें सेलेक्ट करेंगे इंडिविजुअल, आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पर्सनल यूज के लिए कर रहे हैं तो यहाँ से जो है आप इंडिविजुअल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पे आप अपना टाइटल सेलेक्ट करेंगे, मिस्टर या मिसेस। आप किसी फीमेल के नाम पे करवाना चाहते हो तो यहाँ पे मिसेस सेलेक्ट करेंगे और किसी मेल के नाम पे ये ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो यहाँ पे मेल मिस्टर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे उनका नाम देंगे, मतलब कि यहाँ पे जिस भी व्यक्ति को आप ऐड कराना चाहते हैं उनके नाम पे ये मीटर लगवाना चाहते हैं उनका नाम जो है आप यहाँ पे राइट डाउन करेंगे। तो यहाँ से जो है आपको उस व्यक्ति का नाम देना है जिसके नाम पे आप अपना मीटर जो है लगवाना चाहते हैं। सपोज दैट एग्जांपल के तौर पे हम ए बी सी यहाँ पे जो है एक नाम ले लेते हैं, मतलब कि हम जो भी नाम यहाँ पे देंगे उसके नाम पे जो है ये मीटर यहाँ पे आने वाला है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है फादर या हस्बैंड का। तो जिस भी व्यक्ति का आप यहाँ पे नाम दे रहे हैं उनके फादर या हस्बैंड का नाम लिखेंगे। ये भी हम मान के चलिए एग्जाम्पल के तौर पे ए बी सी डी हम यहाँ पे ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ आपको देना है कि आप आइडेंटिटी प्रूफ क्या दे रहे हैं। तो चलिए मैक्सिमम जो लोग हैं आधार कार्ड देते हैं, हम यहाँ पे आधार लिख देते हैं, ओके। उसके बाद हमें अपना एड्रेस देना है। नीचे जो भी ये कॉलम दिख रहा है इसमें हमें अपना एड्रेस फिल करना होता है, कौन से एड्रेस पे हम अपना ये मीटर जो है लगवाना चाहते हैं या हम नाम चेंज करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर वो एड्रेस देना है जहाँ पे ये मीटर लगी हुई है और वहाँ पे आपको कनेक्शन चाहिए। तो यहाँ से आप अपना फ्लैट नंबर मतलब कि हाउस नंबर चूज करेंगे। यहाँ से अपना एक address line one landmark area मतलब कि नामी गामी एरिया जिससे कि वो आसानी से वहाँ पहुँच जाए, वो लैंडमार्क आप इस वाले बॉक्सेस में फिल करेंगे। सिटी या विलेजेज आप इस बॉक्सेस में, पिन कोड ऑटोमेटिक आएगा जो सर्कल आप सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग। आप अपना आधार नंबर जो है यहाँ पे डालेंगे। तो जिस भी व्यक्ति के नाम पे ये मीटर करवाना है उनका आधार नंबर आप इस वाले बॉक्स में फिल कीजिए। उनका मेल आईडी आप यहाँ पे फिल करेंगे और साथ में उनका Mobile नंबर जो है इस बॉक्सेस में आपको फिल करना होगा। उसके बाद हमें एक ऑप्शन मिलता है करस्पॉन्डिंग एड्रेस, तो अगर जो भी एड्रेस आपने दिया है वो सेम है तो सेम एज एबव पे क्लिक करके आगे का प्रोसेस करेंगे। जैसे आप इस पर टिक करेंगे तो इसमें ऑटोमेटिक वो एड्रेस आ जाएगा जो ऊपर आप फिल करके रखे होंगे। अगर आप करस्पॉन्डिंग एड्रेस दूसरा देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दूसरा एड्रेस दे सकते हैं, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि ऊपर जो भी एड्रेस डाल रहे हैं यहीं पे जो है वो मीटर लगने वाले हैं। जब आप यहाँ पे अपना प्रॉपर एड्रेस फिल कर लेते हैं देन आपको यहाँ पे अपने मीटर रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करना होता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे कनेक्टेड लोड, मतलब कि फ़िलहाल आपके मीटर का क्या लोड है, कितना किलो वाट है, वो आपको यहाँ पे लिखना है। मेरा जो मीटर है मान के चलिए दो किलो वाट का है तो हम यहाँ पे टू किलो वाट यहाँ पे लिखेंगे। अगर आपका थ्री किलो वाट का है या फोर किलो वाट का आपने लगा रखा है, जितने भी वाट का आपने यहाँ पे लगा रखा है वो जो है यहाँ पे लिखेंगे। मतलब कि फ़िलहाल आपके मीटर का क्या लोड है वो आपको इस वाले बॉक्सेस में फिल करने हैं। उसके बाद यहाँ से जो है आप पर्पस लिख सकते हैं कि क्यों आप इस मीटर को लेना चाहते हैं, सोर्स मतलब कि पर्पस क्या है आप वो यहाँ पे लिखेंगे। तो हाउसिंग के लिए ज़्यादातर यूज़ हम करेंगे डोमेस्टिक में, तो हम यहाँ पे हाउस लिख देते हैं कि हम हाउसिंग में यूज करेंगे। जब आप ये सारा चीज़ें फिल कर लेते हैं, यहाँ पे एक चीज़ देखिए, सप्लाई मीटर इक्विपमेंट, ये डिपार्टमेंट ही आपको रहने देना है। जब आप ये सारा चीज़ फिल करते हैं देन आपको नेक्स्ट ऑप्शन आता है यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। जब हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो यहाँ पे हमें कुछ चीज़ों का जो है ध्यान रखना होता है। सबसे पहला चीज़ कि आपका जो फाइल है वो जेपीजी या जेपीईजी या पीडीएफ या पीएनजी के फॉर्मेट में ही होने चाहिए। यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना होता है, तो जिस भी व्यक्ति के नाम पे आप कनेक्शन करवाना चाहते हैं उनका फ़ोटो जो है अपलोड करेंगे। फ़ोटो का जो साइज़ है वो मैक्सिमम 50 के बी होने चाहिए, मतलब कि 50 के बी से कम आपको साइज़ रखना है अपने फ़ोटो का। उसके बाद नीचे से जो है प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ, जिसमें आप Aadhaar card, voter ID card या राशन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इनका जो साइज़ है वो 500 के बी के अंदर होने चाहिए। और जो हमारा ऑनरशिप का प्रूफ है वो हम इस वाले फोल्डर में अपलोड करेंगे, तो इसमें जो है हमारा साइज 500 के बी के अंदर होना चाहिए। मतलब कि हमारा जो फ़ोटो है वो 50 के बी के अंदर और जो हमारा आइडेंटिटी है और जो ऑनरशिप प्रूफ है ये हमारा 500 के बी के अंदर होने चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए हम यहाँ पे एक फ़ाइल अपलोड कर रहे हैं, तो यहाँ से नेक्स्ट फाइल अपलोड करने के लिए आपको चूज फाइल पे आना है और जहाँ पे भी आपने अपना फाइल रखा है उस फाइल को यहाँ से आके जो है आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो फाइल का नाम है उसमें जो है स्पेस नहीं होना चाहिए, अगर स्पेस होगा तो वो फाइल यहाँ पे नहीं लेगा। तो यहाँ पे जैसे हम वन करके यहाँ पे लिख रहे हैं कि इस फाइल को हम यहाँ पे अपलोड करेंगे, ओपन कर देंगे। देखिए यहाँ पे ये फाइल आ चुका है। इसी तरीके से जो है प्रूफ ऑफ ऑनरशिप में भी आप जो है अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। यहाँ पे जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं जस्ट आपको एग्जांपल दे रहे हैं, तो यहाँ पे आप एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे।
जब आप यहाँ पे अपना सारा डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं देन आपको एक और ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको दो इन्फॉर्मेशन को फिल करना होता है। सबसे पहला है यहाँ पे अकाउंट होल्डर, तो यहाँ पे आपको अकाउंट होल्डर नेम डालना है, मतलब कि जिस भी व्यक्ति के नाम पे फ़िलहाल मीटर है उनका नाम जो है यहाँ पे आप डालेंगे। मान के चलिए मेरे नाम पे ये मीटर है तो मैं अपना नाम जो है यहाँ पे डालूंगा। तो ये पॉइंट को बारीकी से भरना है कि जिस भी व्यक्ति के नाम पे अभी फ़िलहाल मीटर चल रहा है उनका नाम यहाँ पे फिल करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे हम A B C D E कर देते हैं और उनका जो अकाउंट नंबर है, मतलब कि आपके मीटर का जो भी अकाउंट नंबर है वो आप यहाँ पे डालेंगे, जो कि हमारा टेन डिजिट का होता है। ये आप अपनी बिजली के बिल पे भी देख सकते हैं कि उनका अकाउंट नंबर क्या है, तो वो अकाउंट नंबर आप जो है यहाँ से फिल कर सकते हैं। और जो आपका एड्रेस है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे उठा लेगा, जो ऊपर आप यहाँ पे एड्रेस फिल करते हैं वही एड्रेस आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक मिल जाएगा। सारा डिटेल आप एक बार चेक कर लेंगे, अगर ओके है तो इस बॉक्स को टिक आउट करके बगल में आपको ये कैप्चा दिख रहा है, ये कैप्चा फिल करना है। जब दोस्तों यहाँ पे आप अपना सारा इन्फॉर्मेशन को फिल कर लेते हैं तो देन जो है आपको ये कैप्चा फिल करके यहाँ से देखिए अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है। एक बार आप अपना सारा डिटेल को रीचेक करेंगे कि जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है वो सही है कि नहीं। तो यहाँ से चलिए हम अप्लाई पे क्लिक करते हैं। हमने सारा इन्फॉर्मेशन को फिल कर लिया। देखिए जो हमारा फॉर्म है वो अभी फाइनल सबमिट नहीं हुआ है, हमारे पास एप्लीकेशन नंबर आ चुका है जो कि हमारा ये है। आप इसे कहीं पे राइट डाउन करके रख लीजिए, अदरवाइज जो है आपको लास्ट में एक प्रिंट भी आता है जिसकी मदद से मैं आपको यहाँ पे स्टेटस चेक करना भी सिखाऊंगा। तो इसे जो है आप कहीं पे राइट डाउन कर सकते हैं, नहीं तो आप जो है please download the application form here, इस पे आप क्लिक करेंगे। जो आपने अभी फॉर्म दिया है देखिए वो फॉर्म यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। इसको आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, नहीं तो एक फाइनल फॉर्म भी आपको निकलेगा जिसमें आपका पेमेंट सहित आपका सारा इन्फॉर्मेशन आता है। तो यहाँ पे हम फिर से इस वाले टैब पे आते हैं और जब हम फाइनल फॉर्म सबमिट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें यस सबमिट पे क्लिक करना होगा। यहाँ से चलिए हम सबमिट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद देखिए हमें पेमेंट डिटेल यहाँ पे बता दिया जाता है। जो टोटल अमाउंट है हमारा फीस है वो फिफ्टी रुपीज़ है यहाँ पे नाम चेंज करने के लिए। इसमें आपके चार्जेज भी दिखाएंगे कि कौन-कौन से चार्जेज है, क्या-क्या चार्जेज आपको काटे जा रहे हैं। तो इस हिसाब से आप यहाँ पे चार्जेज देख, देख सकते हैं। इसे पे करने के लिए आपको पे नाउ पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपको अपना पेमेंट मोड जो है सेलेक्ट करना है। किसी के पास अगर डेबिट कार्ड है, डेबिट कार्ड पे सेलेक्ट करके यहाँ से कार्ड नंबर डाल के एक्सपायरी मंथ, ईयर और सीवीवी नंबर डाल के यहाँ से कार्ड होल्डर का नाम और मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। अगर किसी के पास जो है यूपीआई यूज़ करता है, यूपीआई से कर सकते हैं, लेकिन अगर आप क्यूआर कोड के थ्रू करना चाहते हैं, क्यूआर कोड पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे इसे सेलेक्ट करके मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा, यहाँ से प्रोसीड विथ पेटीएम पे क्लिक करेंगे, सॉरी पेमेंट था वो ऑप्शन। उसके बाद यहाँ से चाहे तो आप अपना यूपीआई आईडी डाल सकते हैं, अदरवाइज आपको देखिए क्यूआर कोड यहाँ पे आ रहा है तो इस पर क्लिक करेंगे, आपका क्यूआर कोड जो है ओपन हो जाएगा। इसे फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम के थ्रू स्कैन करके यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। सो चलिए यहाँ से जो है हम पेमेंट होने के बाद के प्रोसेस को दिखाते हैं आपको। जब आपका पेमेंट सक्सेसफुली यहाँ पे हो जाता है तो आपके सामने कुछ इस तरीके का जो है पेज ओपन होता है। तो यहाँ से जो है आपको देखिए एक फॉर्म डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। इस फॉर्म को डाउनलोड करते हैं तो दो पेज का एक फॉर्म है। सबसे पहला पेज में आपका इन्फॉर्मेशन होता है कि आपने क्या क्या डाला है, और दूसरे इन्फॉर्मेशन सॉरी दूसरे पेज में आपका एप्लीकेशन का डिटेल होता है, पेमेंट जो आपने करा है वो डिटेल आपको यहाँ पे रहता है। रजिस्ट्रेशन नंबर नीचे आ रहा है, इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आप राइट डाउन करके कहीं पे रखेंगे, इसी से जो है हम स्टेटस चेक कर सकते हैं। चलिए इस रजिस्ट्रेशन नंबर को जो है हम कॉपी कर लिया है। अब हम फिर से आएंगे इसके ऑफिशियल साइट मतलब कि UHBVPN पे हम क्लिक करते हैं। अब हम जो है बात कर रहे हैं स्टेटस चेक करने का कि हमारा स्टेटस कहाँ तक है। तो इसके लिए यहाँ से फिर से ऑफिशियल साइट पे आ जाएंगे, होम पे क्लिक करके न्यू कनेक्शन पे हम अगेन क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए राइट साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ से हम अप्लाई करें, यहीं पे हमें अपना ट्रैक करने का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन नंबर जो है टाइप करेंगे, उसके बाद ट्रैक पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे जो आपका एप्लीकेशन है उनका प्रॉपर डिटेल जो है यहाँ पे शो हो जाएगा कि उनका स्टेटस क्या है। तो दोस्तों इस तरीके से जो यहाँ पे आप अपना मीटर का नाम चेंज करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। आई होप आपको सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। मुझे दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई डाउट है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं।